सो हेलो एवरीवन, ये वीडियो मैं बनाने वाला हूँ बीएससी नर्सिंग के कुछ इन्फॉर्मेशन को लेके, और ये इन्फॉर्मेशन बेसिकली, अ, इस वीडियो में मैं कवर करने वाला हूँ AIIMS के लिए बीएससी नर्सिंग प्लस कुछ paramedical कोर्सेज। हर साल इसका AIIMS अलग से, अ, नोटिफिकेशन देता है और बीएससी नर्सिंग ट्वेल्थ के बाद सिर्फ लड़कियों के लिए अलाउड होता है। कुछ कुछ केसेस में अगर आप you know कुछ और कोर्सेज कर चुके हो, कुछ एएनएम वगैरह, तो बॉयज़ के लिए भी अलाउड है। डिटेल इन्फॉर्मेशन इसका मैं अभी पूरा लिंक दे देता हूं, आप वहां से देख लेना। और जनरली मैं MBBS NEET से रिलेटेड ही वीडियो बनाता हूं, बट कई लोगों ने मुझे कमेंट में भी बोला और मेरे जो नोन है उन्होंने कहा, मेरे स्टूडेंट ने कहा कि सर बीएससी नर्सिंग पे भी वीडियो बना दीजिए। तो एक छोटा सा इन्फॉर्मेश-, इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाऊंगा, बहुत डिटेल बातें नहीं करने वाला इसमें कि कितनी सीट खाली है कितनी नहीं। वो जब ब्रोशर आ जाएगा, अभी आया नहीं है, तो आपको उसमें पता चल जाएगा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं इसलिए बोलूंगा सबको कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, because इस पे NEET से रिलेटेड बहुत सारे इन्फॉर्मेशन मेरे पास रहती है। बीएससी नर्सिंग की प्रिपरेशन के लिए बहुत कुछ खास करने की जरूरत नहीं होती, थोड़ा सा कुछ एड ऑन जो, अ, you know nursing aptitude वगैरह होता है वो पढ़ के आप अच्छी NEET की तैयारी अगर कर रहे हैं तो वो, अ, आप क्रैक कर सकते हैं। बट हाँ, याद रखना, AIIMS हो गया या you know KGMU हो गया, इन सब की जो नर्सिंग एंट्रेंस होता है वो थोड़ा हैवी होता है। हैवी पेपर वाइज तो नहीं होता, या कंपटीशन बहुत ज़्यादा होता है, because कई बार, अ, लोगों के पास, अ, जस्ट आफ्टर MBBS कोई बढ़िया ऑप्शन नहीं होता। आपको पता ही है MBBS के बाद जो इमीडिएट ऑप्शन है वो बिल्कुल उतने लिक्रेटिव नहीं है जितने MBBS होते हैं, तो बच्चा कंफ्यूज होता है। लेकिन नर्सिंग में अगर आप गवर्नमेंट जॉब में जाते हैं तो you will be getting very good salary, बहुत अच्छी सैलरी है। और नर्सिंग भी एक सेवा है। अगर आप अपने आप को समझा पाते हो कि आप यहाँ पे जा सकते हैं, नर्सिंग में जाना चाहते हैं, तो AIIMS से बढ़िया कोई ऑप्शन नहीं है। आप AIIMS जरूर एक्सप्लोर कर लीजिए। AIIMS हो गया और उसके बाद एएफएमसी में हो गया, तो एएफएमसी को मैं अगले वीडियो में कवर करूंगा। इसका मैं यहाँ पे क-, आपको पूरा डिटेल दे देता हूँ। AIIMS exams dot A C dot in इसका वेबसाइट है। मैं आपको पूरा यहाँ पे स्क्रीन, अ, शॉट दे देता हूँ या वीडियो रिकॉर्डिंग भी दे देता हूँ आपको। तो पूरा मैं ये वीडियो रिकॉर्डिंग आपको दे देता हूँ, स्क्रीन पे आ जाएगा। AIIMS exams dot A C dot in, वहां पे ऊपर ही राइट साइड में आप देख सकते हैं basic registration for AIIMS BSc courses 2024, ये हैज स्टार्टेड करके है। तो यहाँ पे आप, अ, एक क्लिक करिए। यहाँ पे क्लिक जैसे ही करेंगे आपको एक, अ, विंडो खुल जाएगा, न्यू बेसिक रजिस्ट्रेशन जोन। इस new basic registration, basic registration पहले होता है, फिर सेकेंड फेज का रजिस्ट्रेशन होता है। बेसिक रजिस्ट्रेशन का जो एडवर्टीजमेंट है वो आप देख लीजिए। यहाँ पे आप देख सकते हो schedule for under graduate courses, admission notice, BSc honours nursing, BSc post basic, BSc paramedical courses, MSc nursing, MSc, यानी under graduate and post graduate दोनों की इंफॉर्मेशन दी हुई है।
Basic registration P double A R for B S C honours nursing, B S C nursing post basic, B S C paramedical courses 2024। Start date है फिफ्थ मार्च 2024, क्लोजिंग है फोर्थ अप्रैल फाइव पी एम तक। उसके बाद जनरल को of code for final registration of BSc honours nursing, BSc nursing post basic, ये 12 मार्च से स्टार्ट हो रहा है और ये चलेगा 12 अप्रैल तक। फाइनल रजिस्ट्रेशन भी जिसमें पेमेंट वगैरह भी है वो भी आपका and city choices only for those who have generated code for final registration, वो आपका 12 मार्च से स्टार्ट होके 12 अप्रैल तक चलेगा, यानी सेकंड वाला पोस्ट बेसिक वाले एप्लीकेशन के साथ साथ। और ये मैं नोटिफिकेशन अपने टेलीग्राम चैनल पे भी डाल दे रहा हूँ, वहां से आप जा सकते हैं, देख सकते हैं। इसका जैसे ही ब्रोशर आ जाएगा, प्रॉस्पेक्टस आ जाएगा, तो सीट अवेलेबिलिटी बता दूंगा। लास्ट ईयर की मैंने अपने टेलीग्राम पे डाल रखी है, आप वो ढूंढ भी सकते हो। वैसे हर AIIMS में कुछ कुछ सीटें you know paramedical की रहती है, कहीं पे रेडियो टेक्नोलॉजी है टेक्नीशियन की, कहीं पे कुछ है। तो जितने भी AIIMS हैं सब में कुछ ना कुछ सीटें, कुछ ना कुछ कोर्सेज हैं, आप उसके अकॉर्डिंग अप्लाई कर सकते हो। ठीक ठीक कोर्सेज होते हैं, कुछ रिजर्व होते हैं। और हाँ, आप AIIMS से अगर करते हो कोई कोर्स तो पोस्ट ग्रेजुएशन ग्रेजुएशन वगैरह में भी आपके लिए कुछ रिजर्वेशन रहता है। तो आप अगर AIIMS से बीएससी नर्सिंग करते हो तो पोस्ट नर्सिंग या उसके I am sorry post graduate in nursing वो आप वहां से कर सकते हो। आपके लिए कुछ कुछ सीटें वहां पे रिजर्व होती है, कुछ क्या करीब करीब चालीस परसेंट सीटें रिजर्व रहती है। तो ये इन्फॉर्मेशन मेरे हिसाब से आपके लिए इतना सफिशियंट है कि इसके थ्रू आप अपना प्रोसेस स्टार्ट कर सको और उसके बाद आप पूरी इन्फॉर्मेशन देख सको। मेरे टेलीग्राम चैनल पे आप जरूर जाके चीज़ों को एक्सप्लोर कर सकते हो। वहाँ पे मैं ये सारी नोटिफिकेशन ऑलरेडी डाल चुका हूँ। जब तक आपके पास वीडियो आएगा वहाँ पे नोटिफिकेशन होगा, वहाँ से देख सकते हो। इससे ज़्यादा डिटेल देने की कोई खास ज़रूरत है नहीं। अगर कुछ आप कमेंट करते हो तो मैं कोशिश करूंगा उसको आंसर करूं। So thank you very very much, bye bye, take care.